नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे Pathor Skin Care चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो, अपने इस चैनल पर अभी छाजन रोगों की सीरीज चल रही है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहिर्जात छाजन के दूसरे प्रकार के बारे में। दोस्तों, इससे पहले हमने बहिर्जात छाजन के पहले प्रकार के बारे में बात किया था, जिसमें हमारा सबसे पहला रोग क्षोभक छाजन था, जिसमें हमने क्षोभक छाजन के बारे में विस्तार से बात की थी। दोस्तों, आज हमारा बहिर्जात छाजन का दूसरे प्रकार का रोग है, वो है हमारा photosensitive eruption eczema, जिसको हम हिंदी में प्रकाश सुग्राहित विस्फोट छाजन के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस रोग के बारे में विस्तार से बात करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे इस रोग के परिचय के बारे में, इस रोग के कारण के बारे में, इस रोग के लक्षण के बारे में और इस रोग के संपूर्ण ट्रीटमेंट के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक विशेष निवेदन है। दोस्तों, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा देना ताकि अपने इस चैनल पर ऐसी ही वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपसे क्षमा चाहूँगा। दोस्तों, मैं अपने हॉस्पिटल संबंधित कामों में काफ़ी ज़्यादा बिजी हूँ, जिस वजह से मैं आपको रेगुलर वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ। बीच-बीच में मुझे टाइम मिलता है, उस टाइम में मैं आपको वीडियो देता रहूँगा। अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखें। तो आइए दोस्तों, चलते हैं और जानते हैं हम photosensitive eruption eczema के बारे में विस्तार से। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इस रोग के परिचय के बारे में। दोस्तों, photosensitive eruption eczema रोग में मैं आपको बता दूं, यह एक बहिर्जात छाजन का प्रकार है, जैसा कि मैं आपको पूर्व में बता चुका हूं। दोस्तों, इस रोग में शरीर की एलर्जिक प्रतिक्रिया के कारण सूरज के प्रकाश या फिर अल्ट्रावायलेट किरणों के कारण शरीर पर हाइपर पिगमेंटेड हो जाते हैं, यानी कि शरीर का ऐसा खुला भाग जहां पर जब सूर्य का प्रकाश या फिर अल्ट्रावायलेट किरणें पड़ती हैं तो वहां पर हल्के हल्के लाल दाने या फिर वहाँ की त्वचा का रंग परिवर्तित हो जाता है और साथ ही वहाँ पर सूजन आ जाती है। तो दोस्तों, इस रोग को हम photosensitive eruption eczema के नाम से जानते हैं। दोस्तों, ये तो रही हमारी photosensitive eruption eczema के परिचय के बारे में। अब बात करते हैं हम इस रोग के कारण के बारे में। दोस्तों, photosensitive eruption eczema के कारण मैं आपको बता दूं, कुछ दवाएं इस रोग का कारण हो सकती हैं, जिनमें नंबर एक फेनोथियाजाइंस, नंबर दूसरा है टेट्रासाइक्लिन, नंबर तीसरी है सल्फानामाइड्स और नंबर चार है क्लोरिथ्रोजाइड्स और नंबर पाँच है ग्राइसोफॉल्विन। दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि जो ग्राइसोफॉल्विन है ये एक फंगल इन्फेक्टेड ड्रग है। उसके बाद में दोस्तों जहाँ पर हमारी सोरालिन आदि ऐसी कुछ दवाएँ हैं इस रोग का मूल कारण हो सकती हैं, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि ये रोग इन दवाओं के कारण ही होता है, लेकिन किन्हीं किन्हीं पेशेंटों में इन दवाओं के कारण इस रोग की उत्पत्ति को देखा गया है, इसलिए ये दवाएँ इस रोग का कारण हो सकती हैं। तो दोस्तों ये तो रही हमारी photosensitive eruption eczema के कारण के बारे में। अब बात करते हैं अगर यह रोग किसी व्यक्ति को हो जाता है तो उस व्यक्ति में हमें कौन-कौन से लक्षण देखने को मिलते हैं। दोस्तों photosensitive eruption eczema के लक्षण इस प्रकार हैं, जिसमें हमारा सबसे पहला लक्षण है शरीर की त्वचा पर छोटे-छोटे उभरे और फफोलों के घने समूह के रूप में दाने निकल आते हैं। तो दोस्तों जब किसी व्यक्ति में यह रोग होता है तो उस व्यक्ति में समूह में जो दाने होते हैं वो उसके शरीर पर एकदम से निकल आते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हमारा दूसरा लक्षण है प्रभावित त्वचा पर सूजे हुए उभरे और खुरदुरे धब्बे हो जाते हैं। उसके बाद में दोस्तों तीसरा लक्षण है प्रभावित क्षेत्र पर खुजली के साथ साथ में वहाँ पर जलन हो सकती है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हमारा फोर्थ नंबर का लक्षण है प्रभावित भाग का रंग परिवर्तन हो जाता है, यानी वहाँ पर हाइपर पिगमेंटेड हो जाते हैं, यानी कि वहाँ की त्वचा, यानी कि जो प्रभावित क्षेत्र है वहाँ की त्वचा लाल हो जाती है या फिर गुलाबी रंग में परिवर्तित हो जाती है। और गुलाबी रंग दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर हल्का हल्का सा गुलाबी रंग हमको प्रतीत होता है, लेकिन विशेष रूप से वहाँ की त्वचा लाल ही होती है। उसके बाद में दोस्तों हमारा जहाँ पर पांचवा लक्षण है किसी किसी मरीज में तेज बुखार और साथ में कपकपी को भी देखा गया है। तो दोस्तों ये तो रही हमारी photosensitive eruption eczema के लक्षण के बारे में। अब बात करते हैं हम इस रोग के संपूर्ण ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों photosensitive eruption eczema के ट्रीटमेंट में मैं आगे आपको बताने से पहले आपको कुछ विशेष सावधानी बता दूं। तो दोस्तों अगर आपको पूर्व में जो मैंने दवाएं बताई थी अगर उनसे आपको यह रोग हो रहा है तो उन दवाओं को तुरंत बंद कर देना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों आपको धूप में नहीं निकलना चाहिए। धूप में अगर आप निकलते हो तो कोई भी आपको सनस्क्रीन लगाकर निकलना चाहिए या फिर आपको कोई भी वाइट कपड़े से पूरे शरीर को ढक के निकलना चाहिए। तो दोस्तों पहले तो मैं आपको इसमें एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं, अगर आप एक आम व्यक्ति हो तो आपको बिना डॉक्टर की सलाह के खुद से ये इलाज नहीं करना है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इसके इलाज में। दोस्तों सबसे पहले हमको अपने जो प्रभावित भाग है, अगर वहाँ पर लाल दाने निकल गए हैं या फिर वहाँ की जो त्वचा है वहाँ पर पपड़ी निकलने लगी है या फिर वहाँ का जो कलर परिवर्तन हो गया या फिर सूजन आ गई है, तो आपको वहाँ पर नमक के पानी की सिकाई करें, यानी कि यानी कि 500 मिलीलीटर में एक चम्मच नमक डालकर उसको हल्का सा गर्म करके कॉटन के कपड़े से उसकी सिकाई करना है। उसके बाद में दोस्तों मैं जहाँ पर आपको कुछ क्रीम बता दूँ और ऑइंटमेंट बता दूं दोस्तों, जिसमें हमारी क्रीम केटोकोनाजोल और केटोकोनाजोल के साथ में हमको यहाँ पर टू परसेंट मुपिरोसिन को मिलाकर यानी कि दोनों को मिक्स करके दिन में दो बार लगाना होता है।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक एंटीबायोटिक टैबलेट मैं आपको बता दूं, टैबलेट रॉक्सीथ्रोमाइसिन, जो कि मैं आपको एक शरीर भार के अनुसार बता दूं पाँच से सात M G पर के जी पर डे के हिसाब से इसका एक इक्वल डोज बनाकर एक दिन में इसका डिवाइडेड डोज देना है। जैसे अगर 100 एम जी हो रहा है तो 100 एम जी का 50 एम जी शाम को और 50 एम जी सुबह देना है। उसके बाद में दोस्तों अगर शरीर पर खुजली अत्यधिक हो रही है तो अगर बच्चों में हो रही है तो बच्चों में फेनारगन एक चम्मच दिन में तीन बार देना है। और अगर वयस्कों में हो रही है तो टैबलेट एटारेक्स, इस टैबलेट को हमको 25 एम जी की आती है, इसको भी हमको दिन में तीन बार देना होता है। और अगर दोस्तों खुजली रात के टाइम सबसे ज़्यादा हो रही है तो इसकी डबल डोज ले लें, यानी कि 25 25 50 एम जी रात को इसका डबल डोज ले लें। दोस्तों मैं आपको बता दूं एटारेक्स 25 एम जी की टैबलेट से हल्की सी नींद आ सकती है, तो ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती है। उसके बाद में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब यह रोग एक लंबे समय तक बना रहता है तो वहाँ की त्वचा होती है वो काफ़ी ज़्यादा शुष्क हो जाती है। तो उस शुष्क त्वचा को आपको नमी लाने के लिए कोई भी आपको नमी युक्त क्रीम आपको वहाँ पर यूज करनी है, जिसमें आपको भी बोरोप्लस भी लगा सकती हो, कोई भी पेट्रोलियम जेली भी लगा सकती हो, या फिर इसमें एक हमारा क्रीम आती है जो कि ड्यूडर्मा क्रीम आती है, तो इसको हमको दिन में दो बार लगाना होता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और साथ ही अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो कमेंट करें और दोस्तों अपने रिश्तेदारों और दोस्तों में इसको शेयर करें ताकि उनको भी ऐसी नॉलेज मिल सके। और दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा देना ताकि अपने इस चैनल पर ऐसी ही वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।